नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का quick hindi पर और मैं हूं अभिनव सिंह। दोस्तों, आज मैं लेके आया हूं आप सबके लिए बैंकिंग के अति महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि ट्रिपल सी के एग्जाम में पूछे जाते हैं। ये पार्ट थ्री है, सेकंड और फर्स्ट पार्ट अगर अभी तक आपने नहीं देखा है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसको जरूर देख लेना। ये तीनों पार्ट अगर आप देख लिए तो ट्रिपल सी के एग्जाम में आने वाले जितने भी बैंकिंग क्वेश्चन होते हैं वो आपका क्लियर हो जाएगा। और दोस्तों, वीडियो पूरी ध्यान से देखना और वीडियो के आखिर में मैं एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। और आगे बढ़ने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर देना। तो चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। अब आज का पहला क्वेश्चन है P M Z D Y मतलब प्रधानमंत्री जन धन योजना। इसका फुल फॉर्म भी कई बार पूछा जा चुका है तो आपको पता होना चाहिए। खाते में पाँच हज़ार की अधिविकर्ष सुविधा किसे उपलब्ध है? अधिविकर्ष मतलब भी आपको पता होना चाहिए, जिसको बोलते हैं ओवरड्राफ्ट। जो आप एडवांस पैसा निकाल, आपके अकाउंट में पैसा नहीं है फिर भी आप उतने पैसे निकाल सकते हो, तो उसको बोलते हैं ओवरड्राफ्ट, अधिविकर्ष। बाद में आपको देना पड़ेगा। अब ऑप्शन है ए छः माह तक खाते के संतोषजनक परिचालन, परिवार के खाते के संतोषजनक परिचालन, ग्राहक की आयु अट्ठारह से साठ वर्ष हो, तो उपरोक्त सभी। ठीक है, इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। तो ये सब अगर आपके पास है तो आपको ओवरड्राफ्ट की फैसिलिटी मिल जाएगी। ठीक है, अब चलिए नेक्स्ट। अब दूसरा क्वेश्चन है प्रत्यक्ष लाभ अंतरण, जिसका मतलब है डीबीटी, जिसको बोलते हैं डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर। ठीक है, इसका फुल फॉर्म भी आपको पता होना चाहिए, जो मोदी सरकार ने स्कीम निकाला है डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफ़र का, तो क्या है वो? तो है सामाजिक लाभ, ये ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा, सामाजिक लाभ सब्सिडी का लाभार्थियों के बैंक खाते में सीधे अंतरण। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। आधार सीडिंग का अभिप्राय क्या है? तो आधार सीडिंग का अभिप्राय है आधार को बैंक खाते से जोड़ना। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट, P M Z D Y के अंतर्गत क्या लाभ जुड़े हैं, मतलब प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत क्या लाभ हैं? तो पहला है एक लाख का दुर्घटना बीमा कवर, ये भी मिलता है उसमें, तीस हज़ार का जीवन बीमा कवर ये भी है, और पाँच हज़ार तक की अधिविकर जिसको बोलते हैं ओवरड्राफ्ट की सुविधा। तो इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। चलिए नेक्स्ट, P M Z D Y के अंतर्गत कौन खाता खोल सकता है? दस वर्ष की आयु से अधिक ये भी खोल सकता है, घर की केवल स्त्री खोल सकती है, परिवार का मुखिया भी खोल सकता है, तो उपरोक्त सभी इसका आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट, लघु खाते में अधिकतम कितनी जमा राशि स्वीकार की जा सकती है? तो पचास हज़ार। ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा फिफ्टी थाउजेंड। जितने भी मैं बता रहा हूँ सारे इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन कभी ना कभी ट्रिपल सी के एग्जाम में पूछे जा चुके हैं। चलिए नेक्स्ट, बेसिक बचत बैंक जमा खाता खोलते समय न्यूनतम राशि की कितनी ज़रूरत पड़ती है? ये आवश्यकता है की आवश्यकता है तो इसका ऑप्शन नंबर सी आंसर होगा, कोई न्यूनतम राशि की आवश्यकता नहीं होती। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। बैंक मित्र कौन है? तो बैंक मित्र होता है ऑप्शन नंबर बी, बैंक द्वारा नियुक्त बैंकिंग कॉरेस्पॉन्डेंस। ठीक है, इसका आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट। अटल पेंशन योजना जिसको बोलते हैं एपीआई, इसका फुल फॉर्म आप ध्यान से देख लेना। अटल पेंशन योजना एपीआई क्या है? तो असंगठित क्षेत्र को सामाजिक सुरक्षा प्रदान करता है, कामगारों को सुरक्षा से सेवानिवृत्ति के लिए बचत के लिए प्रेरित करना, साठ वर्ष की आय होने के पश्चात निश्चित पेंशन का भुगतान। तो इसका आंसर होगा उपरोक्त सभी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना, ध्यान देना P M J J B Y क्या है? तो क्या है, एक जीवन बीमा कवर होता है जिसमें दो लाख तक का जीवन बीमा कवर दिया जाता है। ठीक है, लाभार्थी को। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ध्यान देना, दो लाख। चलिए नेक्स्ट। किस तरह की जमाओं में अधिक ब्याज मिलता है? तो मियादी खाता जिसको बोलते हैं फिक्स्ड डिपॉजिट। चलिए नेक्स्ट। P M S B Y मतलब प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत कितना दुर्घटना बीमा दावा उपलब्ध है? ठीक है, P M S B Y का मतलब क्या होता है? प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, दो लाख रुपए। अगर दुर्घटना होता है तो दो लाख रुपए का दावा उपलब्ध होता है। चलिए नेक्स्ट। चेक की वैधता अवधि क्या है? तो तीन महीने की होती है। जारी करने से जब जारी की जाती है उसके तीन महीने तक उसकी वैधता होती है। चलिए नेक्स्ट। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के अंतर्गत आंशिक अपंगता दावा उपलब्ध है। तो ऑप्शन नंबर बी, एक लाख रुपए। अगर मृत्यु होती है तो दो लाख रुपए, नहीं तो एक लाख रुपए। चलिए नेक्स्ट। एक अनपढ़ व्यक्ति को डेबिट कार्ड जारी किया जा सकता है। सत्य या सत्य, ये सत्य है। एक अनपढ़ व्यक्ति को डेबिट कार्ड जारी किया जा सकता है। चलिए नेक्स्ट। प्रधानमंत्री जनधन योजना में तीस हजार के जीवन बीमा के लिए कवर्ड नहीं है। कौन कौन नहीं है? तो केंद्र सरकार, सार्वजनिक क्षेत्र के कर्मचारी ये नहीं है, आयकर देने वाला ये भी नहीं है, आम आदमी बीमा योजना के लाभार्थी तो ये भी नहीं है। तो मतलब इसका आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी। ये सभी नहीं है, बाकी जो आम आदमी होते हैं वही होते हैं इसके अंतर्गत। चलिए नेक्स्ट। अटल पेंशन योजना के अंतर्गत निश्चित पेंशन प्राप्त की जा सकती है। तो एक हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार और चार हज़ार, पाँच हज़ार, ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा, बाकी सारे गलत हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। वर्तमान में भारतीय रिजर्व बैंक का गवर्नर कौन है? तो अभी हाल ही में, इसके पहले उर्जित पटेल थे, लेकिन अभी हाल ही में चेंज हो गए, कौन बना? शक्तिकांत दास। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ये आ सकता है।
मान लो जब चेंज हो जाए तो आप हमेशा अपडेट रहना, जो भी वर्तमान में हो वही लिखना है, लेकिन अभी तो शक्तिकांत दास ही हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट। विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ पर है? तो वाशिंगटन डीसी में स्थित है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये। चलिए नेक्स्ट, ट्वेंटी नंबर, आज का आखिरी क्वेश्चन है ये। आईएफएससी का पूर्ण रूप क्या होता है? तो Indian financial system code, option number C इसका सही आंसर होगा। ध्यान देना, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अब आते हैं आज के क्वेश्चन पे। उससे पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर करना और चैनल को अगर नहीं सब्सक्राइब किया तो सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस कर देना। अब आते हैं आज के क्वेश्चन पे। अब आज का क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के अंतर्गत कितने रुपए तक का कवर मिलता है? ठीक है, एक लाख, दो लाख या तीन लाख। इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है। मैंने अब डिस्कस किया इस वीडियो में। तो दोस्तों फिर आंसर ज़रूर लिखना। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।